सो अलो फ्रेंट्स बेलकाउंट टू आउर चैनल प्रीज अम नालेज तो फ्रेंट्स आज की सेक्षन में हम लोग कबर कर रहे हैं पढ़ेंगे कि अभ्यास नंबर 8.4 का हम लोग इस्टेडी कर रहे हैं जो कि त्रुकोड मिती का परचे का एक चेप्टर है और कलास की बात कर सब्सक्राइब कर लिए तो अभी हम लोग इस्टडी करने वाले हैं अभ्यास 8.4 का और यह है त्रुकोड मिती का परचे का और इसमें कोशन नंबर 1 को हम लोग स्टार्ट करते हैं का रहा कि त्रुकोड मिती अनपातो साइन ए सेक ए और टैन एको को कौट एक पदो में ब् बहुत इंट्रेस्टिंग सा सवाल है चलिए इसका सालूशन करते हैं तो हमें बदलना कि साइन एस एक और टैन एको को कौट के पदों ब्यक्त करना है तो कैसे इसको चेंज करेंगे तो देखिए इसको चेंज कर सकते हैं बहुत सिंपल सा है कि आपको कुछ फार्मूले या सब्सक्राइब के लिए कइस सब्सक्राइब करेंगे और जब स split सुख्यास का क्या आजागा औरघमुल हो जागा औरट्यकर करना इसमें जैसे यह को लिख सकते हैं व्यूथकरम ठर्यकरवे अनपात से को क्या लिख सकते हैं इक पढ़रोटोar काभ एक पढ़रोटो एक पढ़रोटोस श्रफॉ होती है लोज़ें तो देखी है अब इसको और सिंप्लिफाइए कर दसे हैं 10 स्कूराइए के लिए लिख सकते हैं क्योंकि ब्यूत करम त्रिकोड मिती अनपात में होता कि 10 theta equal to 1 by का 4 theta square लगा देंगे plus का 1 अच्छा है अब देखिए यहां से हो जगा 1 plus का 4 square theta upon 4 square theta अब theta के जगां पर ABC कुछ भी हो सकता whatever तो यहां से 6 theta equal to कि आप जागा अंडरोड का 10 square theta plus 1 तो यहां से कर सकते हैं कि हाँ 10 a equal to 1 by का 4 a हो जागा तो इस तरीके से एक question number first का solution हो गया अब इसमें second का हम लोग सालोशन करते हैं second में देखिए कुछ optional सा सवाल है और इसमें कहा रहा है कि 1 plus 10 theta plus 1 theta और bracket में 1 plus 4 theta minus kawsegg theta का मान क्या होगा तो देखिए इसके हंतर जागा यह सब फर्मूला का यूज होने वाला है कि 10 theta का फर्मूला होता है साइन और कास के पदों में की साइन अपन को से सेक एका होता 1y का कोस एक है एक कोस एका फार्मूला होता 1y का sin a और एक सार्सकर्म का होती है most important sin square a प्लस cos square a equal to 1 सार्सकर्म का फुस्ट होती है तो चले इसका solution करते है तो देखे हमें 1 को तो जिव कात्यों लिखे देना 10 थिटा को हम लिख सकते हैं, sin theta upon cos theta, यहां से, अचाए, sick theta को 1 by का cos a लिख सकते हैं, यहां से, यहां से, आप देखिए, one को 1 a लिखा, cod को क्या लिखेंगे? Cos by का sin a, क्योंकि इसका फार्मुला होता है, cod theta का sin और cos के पदों में, और देखिए Cosic को लिख सकते 1 भाई का Sin A तो देखिए जब इसको simplify करेंगे तो इन दोनों का LCM क्या होगा Cos A होगा अच्छे उपर क्या मिलेगा Cos A plus Sin A plus 1 नीची इन दोनों का LCM क्या होगा Sin A और उपर क्या मिलेगा Sin A plus Cos A minus का 1 अच्छे अब दोनों का जो कंबाइन करेंगे क्योंकि दोनों के बीच में multiplication है तो एचीज मिलेगा कि Sin A into Cos A और उपर देखिए क्या क्या सेम है यहाँ पर कि Sin A plus Cos C यहाँ पर भी Cos A plus Sin A सेम है तो यहाँ जागा Sin A plus Cos A आप 4 square प्लस 1-1-1 हो जाएगा अच्छा A plus B आप 4 square का फार्मूला होता है आपको मालूम होगा कि A square plus B square plus 2AB यह होता है तो यहाँ पर उसको जब change करेंगे A square Sin A plus Cos A and plus 2 into Sin A into Cos A minus का 1 अब देखिए यहाँ से सरस्मकार नमबर फर्स्ट आजाएगी Sin A plus Cos A कमान क्या है 1 तो इसके इन दोनों के जगहां पर 1 जब रख पुट करेंगे तो फिर मिलेगा 2 Sin A into Cos A minus का 1 और नीचे हो जगा Sin A into Cos A तो यहाँ से देखिए 1 से 1 भी disconnect हो जाएगा क्योंकि A plus में है और A minus में है तो कट जाएगा तो यहाँ से मिलेगा 2 Sin A into Cos A upon Sin A into Cos A अब देखिए Sin A into Cos A दोनों से कट जाएगा तो answer के मिलेगा 2 तो इसका option number C सही होगा ठीक है तो इस तरीके से आप question number second को भी solve कर सकते हैं तो फर्स्ट का ओ सेकेंड आपसन था and just अभी हम लोग को study करना है कि question number two करके code A के अन्य सभी त्रीकोड मिती अनपातों को सेक A के पदों में व्यक्त कीजिए ठीक है तो कैसे इसको change करेंगे तो change करते हैं इसको तो देखिए Sin A यहाँ पे दिया है तो sin A को लिख सकते हैं अंडर रूट का one minus cos square A के फिए आपको पहली सरुसम का मालूं होगी कि sin square theta plus cos square theta equal to one होता है तो sin A equal to जब find करेंगे तिस संख्या का root हो जाएगा अच्छे cos को क्या लिख सकते हैं 1 by का say square A and जब इसको simplify करेंगे say square A minus का one upon say square A and say square theta minus one तो यहां पे रूजागा A root में under say square A जब इसका वर्गमोल निकालेंगे तो इससे एक A हो जाएगा अच्छे अब यह चीज़ देखिए अब क्या होगा इस चीज़ को हम क्या लिख सकते हैं हमें sign A को प्रूब कर रहा है sign A को यह चीज़ हो गया ठीक है तो इस तरीके से आप इसको कर सकते है एंड देखिए यहां पर है cos A को क्या लिख सकते है 1 by का से के simple सी बात है अच्छा 10 A को कैसे लिखेंगे तो 10 A को ऐसे लिख सकते हैं कि 1 प्लस 10 स्कौर थीटा से की स्कौर थीटा के बराबर होता है यह सेकेंड सोरसम का होती है तो यहां सम जब 10 A इकुल टो फाइंड करेंगे से की स्कौर ए माइनस का 1 वी रूट में हो जागा अच्छा जब इसको सिंप्लीफाइ करेंगे तो वन बाइ का अब यह हो जाएगा तो यहां से sin equal to जब करेंगे तो क्या हो जाएगा 1 minus का cos square a root में हो जाएगा अच्छा जब इसको simplify करेंगे तो 1 by का अब यह हो जाएगा cos square a को क्या ले सकते हैं 1 by का seq square a लिख सकते हैं क्यों ने लिख सकते हैं तो अब देखी इसको जब आगे simplify करेंगे तो A आएगा C square A minus का 1 और नीचे आज़ आज़ागा C square A अब देखे C square A गर जब root निकालेंगे तो C A हो जागा अब देखे हैं ऊपरवाले की ऊपर वाले वाले की साथ में नीचे वाले की नीचे वाले की साथ में जब multiply करेंगी तो A आएगा sec a upon under root sec square a minus का 1, क्योंकि इस sec के पदों आगे हैं, अच्छा है, last एक को find करते हैं, 1 by का 10 a तो आपको मालम होगा, 1 plus 10 square theta equal to sec square theta होता है तो 10 square theta equal to क्या हो जागा, sec square theta minus 1 होगा की नहीं होगा, सिर्थी बात होगा तो जब 10 a equal to find करेंगे, तो इस संख्या का वर्गमूल हो जागा sec square a minus का 1, तो इस तरीके से आप इसको solve कर सकते हैं, अच्छा है question number 3 का solution करते हैं, question number 3 में कह रहा है, कि first question number 3 का first कह रहा है कि आप find कीजिए हैं कि sine square 63 degree plus sine square 27 degree, cos square 17 degree और cos square 73 degree, इसका मान क्या होगा, आप इसको solve कीजिए, तो चलिए इसका step by step solution करते हैं, तो सबसे पहले जो given होता है question, उसको लिख लेंगे यहां पर कि sine square 36 plus sine square 27 upon cos square 17 plus cos square 73 degree, अच्छा, जब इसको simplify करना है, तो यहां पर सबसे पहले आपको देखना है कि कि इस चीज़ को हम चेंज करें, तो इसमें हम sine को change करते हैं, और इसमें cos को change करते हैं, तो देखिए, यह तो जियों काते हों लिखेंगे, sine square 27 को लिख सकते हैं कि cos 90 ans minus 27 क्योंकि cos 90 ans minus theta कि इसके बराबर होता, sine theta के तो मतलब, sine square 27 के जगा पर हम लिख सकते हैं कि cos square 90 ans minus का 27 ans, अच्छा, नीचे देखिए, इसको change करते है, cos square 17 ans को लिख सकते, sine square 90 ans minus 7 ans, और यहां पर होजाएगा, cos square 30 ans, ठीक है, तो यहां से ए तो जियों कते हो रहेगा, और यहां पर होजाएगा, cos 36 ans, नीचे होजाएगा, ए चीज, ए चीज, अच्छे, आपको मालूब में होगा, कि sine square theta plus cos square theta, सुर्सम का number 1 का मान क्या होता, 1, तो यहांस होजाएगा, 1, ऐसे नीचे भी देखिए, sine square 37 ans, plus cos square 37 ans, मतलब, theta का मान से मैं, तो सबका number 1 से इसका भी मान क्या हो जाएगा, 1, 1 by 1 equal to क्या हो जाएगा, 1, तो बहुत यह असानी तरिके से आप इसको solve कर सकते हैं, कि इसका answer क्या आएगा, 1 आएगा, ठेक है, अच्छे, question number इसमें second option का solution कर लेते हैं, और second option में, हमें इसका भी मान ही आगा, कि अधिकतर इस question का मान ही आता है, तो सबसे पहले solution में, फर्स्ट लाइन में तो यह लिखेंगे, जो चीज दिया है, कि sign पचीशन कोस 65 डिग्री कोस 25 डिग्री, sign 65 डिग्री, अच्छे, देखे, sign पचीशन अब देखिए, कोस 65 डिग्री को हम चेंज करेंगे, sign 90 माइनस 65 डिटा, तो यह चीज मिलेगा, sign 90 माइनस डिटा, बरागर, कॉस तीटा होता है, तो देखिए, इसके जगां पे एज लिखेंगे, और यहां पर sign को चेंज करते हैं, कि सब कॉस 90 डिग्री कोस 65 डिग्री, इसको चेंज करेंगे तो यह ब्लेगा क्या हो जागा 9-10 माइनस थीटा तो यह सब्सक्ना हो जागा सयंऑ 45 वह समरा ओं यहीं करेंगे क्यां स्कॉर घिटा एंस श्कॉर take सकते हैं कि इसका मान क्या होगा या आप skilled देंगे देड की कि सायन कई स्कॉबहर 152 क्रेका जो माण होता है किसके बराबर होता है यह तो इस को सालोशन कर सकते है अचा है आएसे हैं को लावर का सालोशन कर लेते हैं सहारा थे और अपने अपने पुछटि के पकी सिखिए टेकंगर तो चलिए इसका साथ मिन करते हैं तो देखे इसमें आपसर एधिया है को से लिखते हैं कि 9 c2a-90 इसको वर और कि सो ख़ते की बराबर होगा। जो आफसर के बराबर new 9 के बराबर छी इत के ब्रावर और डीगी बद्रों की ऩ니다ो इसका और अपिसे स्क्रावशिय के स्क्वाइर ए इसका जो फार्मूला होता है वह वन के बराबर होता है तो यह वह जागा 9 इंटु 1 इकुल टू क्या हो जागा 9 तो सिंपल सी बात आप से नमबर भी इसका करेक्ट होगा एंड सेकेंड का सालूशन कर लेते हैं सेकेंड में करा कि से क्या होगा इसका जो क्या होगा इसका जो क्या है कैसे है कि आप यहां से देख भी सकते हैं कि इसका रिजन यहां से ठीक है कि जो की ओन प्लस ऐसे कोसन यहांब है सेकेंडल टेन ए और इनटु वण माइनस का साइन ए तो जब इसको सिंपलीपाइब करेंगे तेके वन का लिखेंगे लिखेंगी की नहीं लिखेंगे अच्छा सान्ब एकोम लिख सकते हैं की इन्टु इसको हम चेंज नहीं करने है वैसे कि आने देते है अच्छा इनका साइन की सेंगे हुआ थे अ करको साइड मिलेगा ऐसे देखे बाद मैनस का साइड एल फॉसे सब्सक्वाइर चाहिएफ हुआ होगा अठहे अब दिए ओनद्र पारजी कि इसक्वाइर वन ही वहता है हो साइट इसक्वाइर एप तो एक यह हो जागा जाएगा ओन माइनस साइट सॉँपजरे आपको सब्कार नुमर पहली मालूं होगा कि साइट ऑूज सब्ल're a किसके बराबर होता है 1K 1-1 square a cos square a के बराबर होगा की नहीं होगा अब देखें cos square a को लिख सकते cos a into cos a cos disconnect यहां से मिल लिएगा आपको cos a तो इसका option number यहांस कर सकते हैं कि option number d से होगा कि cos a होगा इसका answer ठीक है तो इस तरीके साब इसको solve कर सकते हैं अच्छा question number 3 का solution कर लेते हैं question number 3 में करा कि 1 plus 10 square a upon 1 plus cos square a किसके बराबर होगा तो option देखी a c square a b minus 1 c cot square a and d 10 square a तो इसका जो correct option d होगा 10 square a लेकिन एक कैसे होगा आपको एप्रूब करना कि 1 plus का 10 square a upon time 5 1 plus cos square a इसको प्रूब करना कि 10 square a आपको लाना है तो वह सिंपल तरीके से आप इसको ला सकते हैं आप अहां से सकते हैं कि दिया है 1 plus 10 square a側 on plus cos square a तो one plus 10 square s को ऑन बाइका कॉस इस्ख्वायर आप की स्क्वाइर एको लिख सकते हैं वन बाइका सार्ड स्क्वायर ए इकुल टुप अब देखिए वन से ओन एकट जाएगा एऊ जागा नगा वन बाइका कॉस इसकुर ए या फिर इसको रूल होता है कि जब ऐसे होता है तो अभे जब इ अगे रिलेसिन कि 10 इस्वायर एक जो मान होता साइन स्कॉर और कॉसिंग की पदों में उता है कि साइन स्कॉर एक इसके बराबर वह गा तो आल राइट आपको एक को सानुंबर फोर का भी सालूशन समझ में आया होगा अच्छा नेक्स्ट कोशन नमबर फिप्ट का सालूशन करते हैं और कोशन नमबर फिप्ट में कहा रहा है कि निवनलिखित स्वर्शम का सिद्ध कीजिए जहां भी कोड जिनके लिए बेंजग परिभासित है निवनलिखित है ठीक है अफसन नमबर ए में कहा रहा है कि कॉसेग थीटा माइनस कॉड थीटा आफ होल स्क्वाइर इसको हमें प्रूब करना है कि 1- को कॉस थीटा अपान 1 प्लस को कॉस थीटा एक कैसे प्रूब होगा तो वीडियो में अंतक हमारे साथ में बने रही है तो देखें सबसे पहले यहां से हम लेकर चलते है LHS से लेकर चलते है RHS हमें प्रूब करना है तो LHS में कहा रहा है कि कॉस थीटा माइनस कॉड थीटा आफ होल स्क्वाइर क्या कर रहा है कि कॉस एक थीटा माइनस कॉट थीटा आफ होल स्क्वार कॉस एक थीटा को वन भाई का साइन थीटा लिख सकते हैं और थीटा के जगहां पर एदियात एवी लिख सकते हैं कॉट एक जगहां पर क्या लिख सकते हैं कॉस ए अपान साइन ए क्योंकि आपको मालम सब्सक्राइब आपको मालुम होगा कि एक को स्टक में ए प्लस भी और दूसरे को स्टक अच्छा सुरी यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर आप नीचे देखिए क्या हो रहाए यहां पर क्या परिवर्त न हो रहा है कि आपको मालूम होगा कि यह आप दिया कि A कोस्टक में A प्लस B और दुसरे कोस्टक में A माइनस B इसका फार्मूला क्या होता है A स्क्वार माइनस B स्क्वार अब देखिए 1 का स्क्वार 1 ही होता है तो यहां से आपको गिस लगा लेना है कि ए जो फार्मुला है A square minus B square है तो इसलिए A को स्टक में A minus B दूसरे को स्टक में A plus B हो जाएगा अब देखें यहां से कोई A चीज तो कट सकता है न यहां से तो ये जगा 1- का cos theta upon 1 plus का cos theta तो इस तरीके से आप prove कर सकते हैं क्योंकि देखी है उपर डोनों minus है तो माली जो minus minus कर गया तो ये जगा 1- cos theta upon 1 plus का cos theta जिस LHS के बराबर आगया RHS के बराबर आगया तो इस तरीके से आप इसको solve कर सकते हैं प्रれुब कर सकते हैं ठीक है तो आयोप आपको इसका सालेस्ट समझे में आया होगा अच्छा सेकेंड आफसं का सालेस्ट करते हैं सो केंड आफसंट में कह रहा है कि कोश Сам 1 प्लस sain a plus one plus sain a upon cos a equal to two sake a और इसको प्रूब करना है कि इसका जो LHS होगा वो RHS मतलब two sake a के बराबर होगा तो इसको प्रूब करने के लिए सबसे बड़ी संख्या को लेकर चलते हैं और छोटी संख्या के बराबर प्रूब करते हैं तो LHS करते हैं LHS कहरा कि कॉस अपान one plus का साइन ए प्लस one plus sign a upon cos a और इसको प्रूब करना टू से एक बराबर प्रूब करना है तो कैसे प्रूब करेंगे वीडियो में अंतक मारे साथ में बने रही है तो चलिए इसका सालोशन करते हैं तो देखिए यह आप दिया कॉस अपान one plus का साइन ए और one plus sign a upon cos a तो दोनों का LC हम लेते हैं तो यह बज़ागा कॉस ए इंटू one plus sign a और जब इसको सिंप्लिफाइग करेंगे तो यह आएगा कॉस स्क्वाइर ए प्लस one निचे क्या कॉस ए इंटू one plus का साइन ए अच्छा इसको और सिंप्लिफाइग करते हैं तो कॉस स्क्वाइर ए प्लस sign square ए प्लस one plus two sign a और निचे क्या मिल ज़ेगा कॉस ए और इसको और सिंप्लिफाइग करेंगे one plus one का two and two sign a change हो जागा एंड देखे कॉस ए और ब्रेकेट में one plus sign a इसको नहीं चेंज करना है और देखे two else दोनों में से common क्या होगा two common लेंगे जैसे two common लेंगे तो one plus का sign a one plus का sign a दोनों से kत जेगा तो आपको मिलेगा two common k cause a this common sable सकते हैं कौस य मान बाई का कौस यस के बरावर होता हुदा थे के तो इस तरीके से घार सकते हैं कि टूसे के मिल जागा तो से यसक के बरावर है आर यसलिब कर सकते हैं कि लह से के बराबर होगा और संस्त करते हैं थर flks को प्रीटा पान 1-1 यह गरोगा है तो कैसे नंधिक क्यों विडियो मेंया mudar साथ 맞는 एक सब्सक्राइब przygot और कर चलते हैं क्यों कि लिए कर चलते हैं क्योंकि ल carbohला है और झोटा क्या और शेते को रहेकर चलते हैं और इसको प्रूब करेंगे और यह लाषक के ब्रावर तो LHस में क्या क्या कर रहा कर दो कि 10坐 apply फंच कोड एपन लेंगीच के उसको OFF भूट्ऩ है और भी वॅन भूंड पर ना यहां पर भी गत तो हमने इसको चेंज कर लिया ठीक है तो इस तरीके से हमने एचीज फाइंड कर लिया और इसको आप और सिंप्लिफाइग करेंगे जब तो यहां मिल जाएगा देखिए एट टैन उपर जागा टैन स्क्वार थीटा अपान टैन थीटा माइनस का वन एड़ देखिए इसको वन को यहीं पर रहेगा और यह जब ऊपर जागा तो यह जगा टैन थीटा इंटू वन माइनस का टैन थीटा देखिए अब इसको और सिंप्लिफाइग करते टैन स्क्वार थीटा अपान टैन थीटा माइनस का वन इसको वह ऐसे लिखेंगे अब देखिए यहां पर क्या ह होगा कि माइनस का टैन थीटा माइनस का टैन थीटा माइनस का वन क्योंकि यहां पर माइनस क्यों आया है क्योंकि इस माइनस का जब इसमें 10 को ठीक है तो जैसी 10 नेहीं होता है अब इसका हो दोनों का सेम हो रहा है तो यहांप हम कहेंगे कि ऐश मिलेगा और धिखे प्लस मैंनस क्या हिन जाए गा मैंनस हो जाएगा यहां पर प्लस माँनस क्या होगा मैनस हो जाएगा तो टैन सकूर्ट हीटा अपांड ओथेटा— का वन, और माइनस साथ में ऐना चाहिए कि यहां पर कि इस ten को प्लस में करने के लिए यहां पर मैनस लगा गया की यह दोनों का एल से यह गोगा टैन तीटा, कॉप्ma मन, ऑ जागा अब टैन थीटा माईनस करेंगे 10 q theta minus का 1 हो जागा है अच्छा इसको और simplify कर रहा है तो देखिए एचीज इस मिलेगा यहां से कि 10 theta minus का 1 into 10 square theta plus 10 theta plus one और नीचे मिल जागा 10 theta into 10 theta minus का 1 क्योंकि आपको मालूम होगा एक फार्मूला की x cube minus y cube इसका फार्मूला होता है एक मायनस y और bracket में x square प्लस 7 afterwardsоды इसको अपने इसके एत्रोड मिलेगा 10 स्क्वार थीटा प्लस इच्वार थीटा प्लस ठीम क्लस वर और जब इसको क्लिपाइग करेंगे आपके पास में आ जागा 10 स्क्वार थीटा अपंट 10 तेटा यहां पर यहां मिलेगा टेटा प्लस वन और यहां पर क्या मिलेगा वन भाय का टेन तीटा के बराबर हो जाएगा तो यहां मिलेगा अब टेन तीटा को लिख सकते साइन तीटा वोटे कोश थित प्लस ओन कोट्ड मृट्ट एकवट सब्सकेहे चुकि यहां पर आप इसका एयुक्न भी दे simply सकते हैं कि कषञ का फार्मला से प्लस हें सुक्ति धिता एलटे था मोटनिट साइन थीटा अससे इक अच्छा कि अब यहां पर देखिएगा कि कोस स्क्वार्वद फिटा प्लॉस स्क्वार्वर्वर अब यह दोनों कि अपान कोस टीटा इंटु साइन टीटा अच्छा इसको और सिंपलिफाइगे जब तो यहां से आपको h मिलेगा sin theta into cos theta upon cos theta into sin theta अब इसको हम ली सकते हैं 1 by तों ए 1 के बराबर हो जाएगी तो यहाल सकेंगे 1 plus का 1 by का स एंट्व वाई का sin theta चूक्कि अब को मालूम है की 1 by cos theta directive sz theta के बराबर होता है और वाइ sin theta coz theta के बराबर होती है तो यहां सकेंगे one by cos theta सेक थीटा एंड वान बाई साइन थीटा को सेक थीटा तो यह यह में प्रूब भी करना था तो यहां सका सकते कि एलेचस के बराबर है तो इस तरीके से आप इसको साल्व कर सकते हैं